कार्यक्रम की शुरुआत में आपने सूक्ष्म पोषक तत्वों की भी बात की थी, तो उसके बारे में खुलकर हमारे किसान भाइयों को बताइए कि सूक्ष्म पोषक तत्व आखिर क्या होते हैं?
देखिए, सूक्ष्म पोषक तत्व वो तत्व होते हैं जिनकी आवश्यकता बहुत कम मात्रा में होती है फ़सलों के लिए, परंतु वो बहुत महत्वपूर्ण होते हैं।
जी।
जैसे दो पोषक तत्व ऐसे हैं, फास्फोरस और जिंक, यानी जिसको जस्ता कहते हैं।
जी।
तो डीएपी से फास्फोरस तो मिल जाता है, सुपर फास्फेट से फास्फोरस भी मिलता है, लेकिन अगर जिंक की उपलब्धता नहीं होगी, है ना, तो फास्फोरस भी नहीं मिलेगा, या फास्फोरस अधिक मात्रा में होगा तो जिंक की उपलब्धता कम हो जाएगी।
हम्म।
इसलिए इनका संतुलन बहुत ज़रूरी है। राजस्थान में लगभग 50 प्रतिशत जो मिट्टी है किसानों की, उसमें या तो जिंक की कमी है या आयरन यानी लोहे की कमी है।
लोहे की कमी।
तो इनके कारण से क्या है, हम डीएपी यूरिया जितना डाल रहे हैं उसका भी लाभ नहीं मिल पाता है।
हम्म।
इसलिए अब किसान भाइयों को इस पर भी ध्यान देने की आवश्यकता है। तो जैसे हमारी मिट्टियों में सामान्यतः ये देखने में आया है कि भाई जो मिट्टी का पीएच मान है, क्योंकि मृदा स्वास्थ्य कार्ड में एक तो होता है ईसी, एक पीएच मान, एक जैविक कार्बन, ये मृदा स्वास्थ्य कार्ड में ऊपर ऊपर लिखे होते हैं तीनों।
जी।
तो सामान्यतः हमारी मिट्टी मिट्टियों का जो पीएच है, राजस्थान की मिट्टियों का अधिक ज़्यादातर मिट्टियों का पीएच मान साढ़े सात से ज़्यादा है, जबकि वो सात के आसपास होना चाहिए। तो साढ़े सात और आठ, और कई जगह तो आठ से भी ऊपर है। तो ऐसी मिट्टियाँ जिनमें पीएच मान साढ़े सात से ज़्यादा है और आठ और उसके आसपास है, तो वहाँ पर जिंक और आयरन की कमी हो जाती है, यानी इन सूक्ष्म तत्वों की कमी हो जाती है।
हम्म।
तो इनको हमको थोड़ी अलग से देना पड़ता है, तभी हमारी जो फसल में हमने जितने भी जो अच्छा बीज डाला है, जो खाद डाला है, उसका जो है परिणाम तभी मिल पाता है जब हम सूक्ष्म तत्व भी उपयोग करेंगे।
हम्म।
तो किसान भाइयों से मेरा आपसे अनुरोध है कि इस ओर थोड़ी सी जागरूकता और ध्यान देने की आवश्यकता है आप।
मतलब पहले मिट्टी को जांच लें डालने से पहले।
हाँ, तो मिट्टी की जांच पहले करवाई हुई है।
जी।
मृदा स्वास्थ्य कार्ड सामान्यतः बहुत सारे किसानों को अपन ने दिए हुए हैं कृषि विभाग ने, तो उसको थोड़ा एक बार देख लें तो उससे भी उनको एक पता लग जाएगा।
जी।
और सामान्य रूप से भी पीएच का ही अगर अपन अध्ययन कर लेंगे, पीएच ही देख लेंगे भाई उसमें पीएच मान आठ के आसपास है, तो उसमें तो ये जिंक और आयरन डालना ही है अपने को।
जी।
और देखिए बहुत सस्ते आते हैं, करीब चालीस रुपये किलो जिंक आता है, इसी हिसाब से एक फेरस सल्फेट जो हरा कसी जिसको बोलते हैं वो आता है। तो इसको डालने का तरीका जो है बहुत आसान है, इसको दो प्रकार से अपन डाल सकते हैं। जिंक का उपयोग या फेरस सल्फेट का उपयोग दो प्रकार से डाल सकते हैं। एक तो मृदा स्वास्थ्य कार्ड में बताई गई मात्रा के अनुसार से और 20 से 25 किलो प्रति हेक्टेयर, है ना, बुआई के समय अपन ऊर करके डाल दें, ठीक है, या ऐसे ज़मीन में मिला दें तो वो भी उपलब्ध हो जाएगा।
जी। हम्म। हम्म।
पर जहाँ क्षारीयता की समस्या है, जहाँ मिट्टी क्षारीय है, अपन मिट्टी की जांच में अपन बताते हैं हाँ हाँ ज़्यादा है, तो वहाँ उन मिट्टियों में ऐसा करना चाहिए कि जो फसल करीब एक महीने की हो जाती है उस पर उस समय और पत्तियों पर छिड़काव करना चाहिए पानी में घोल करके।
हम्म। पीएच का तापमान ज़्यादा है। हम्म।